हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको 2016 की औसकर विनी मूवी मूनलाइट एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ हम बजबन से लेकर जैसे बड़े होते जाते हैं और इसके साथ-साथ ही अपने आइडेंटिटी पार लेती हैं इसी एक सब्जेक्ट पर ये मूवी है ये मूवी इसके साथ बहुत सारे लेसेंस हमें सिखा कर जाती है तो चलिए शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा फर्स्ट करेक्टर वान हमें दिखता है वान जो होता है यह एक ड्रग डिलर होता है इसके नीचे बहुत सारे आदमी काम करते है इसके जो ड्रग्स होते है यह ही डिस्ट्रिब्यूट करते है वान एक जगा आया है यह हमें दिखता है और इससे पता विगरा पुछता है, क्या चल रहा है, यह सब उससे पुछता है, जब इसको पता चल जाता है, कि बिजनेस विगरा किस तरह से चल रहा है, इसके बाद वो आसे चला जाता है, नेक सीन में हम देखते हैं, कि एक छोटे से लड़की की पीछे, बहुत सारे लड़की भाग रहे हैं, इसे ये सब मारने वाले होते हैं, तो ये बहुत जोर से भाग रहा होते हैं, ये हमारा में चारेक्टर है, और इसका नाम है शायरन, इसे सब लीटल बुला थे, ये भाग भाग कर एक सुमसंग बिल्डिंग में आ जाता है, वह आओ छुप जाता है, जो लीटल को देखता है भ temps बहुतीं डरा हुआ होता है वो कहता है कि मुझे से डरने के कोई भी ज़रूत नहीं है मैं यहांसे जा रहा हूँ उसे वह बहुत आने कर बोल रहा होता है यहां नहीं रुख सकता है यह सब उसे कहता है ल horrंख सकता यहां रहते हो, मुझे तुम्हारे घर तुम्हें छोड़ना पड़ेगा, मैं तुम्हें ऐसे मेरी बिल्दिंग्स में नहीं छुपने दे सकता, वान लीटल से बुलवाने के लिए उसका जो खाना होता है, यह प्लेट जीन लेता है, लीटल अब और भी सट्डाउन हो जाता है, तो उसे डिनर देती है, लेरेसा जब उसे पूछती है, तब यह कुछ भी बोलनी रहा, वो कहती है कि पहले तुम सब कुछ खापी लो, उसके बाद हम बात करेंगे, वान कहता है कि ये वो सही से करता है पर कुछ बोलता भी नहीं तरेसा कहती है कि तुम्हें कोई भी फोर्स नहीं करने वाला बोलने के लिए लिटल कहता है कि मेरा नाम शायरान है पर मुझे सब लिटल बुलाते है वो कहती है मैं तुम्हें तुम्हारे नाम से ही बुलाओंगी ये फिर थोड़ी थोड़ी बादे करता है और कहता है कि वो कहा रहता है ये अभी घर जाने के लिए रेडी नहीं होता तो डिरेसा बोलती है कि आज रात तक तुम यहां रह सकते हो कल सुबा वान उसे छोड़ कर आएगा नेक्स दिन वॉन लिटल को उसके घर छोड़ने आता है उसकी मदर होती है इसके लिए बहुत ही वरीट होती है वो लिटल को कहती है तुम्हें घर आना था तुम कहा चले गई थे वान को देखकर यहाँ बहुत ही परेशान होती है वान कहता है कि उसने इसे कहाँ आया था वान अब यहाँ से जाने वाला होता है तो लीटल से हाइफाव लेना चाता है लीटल की जो मदर होती है यह उसे नहीं करने देती है लीटल को अंदर लेकर जाती है लिटल जब TV लगाने लग जाता है तो उसे कहती है अब तुम्हें TV में लगाने नहीं दूँगी उसे बुक पढ़ने के लिए बोलती है नेक्स दिन में हमें दिखता है कि लिटल अपने फ्रेंज के साथ खेल रहा होता है यह फुटबॉल खेल रहे होते है जो सब लड़के होते हैं बहुत ही स्टॉंग होते है शायरान इनसे कीपब नहीं कर पाता है थोड़ी देर बाद यहां से निकल बढ़ता है उसके पीछे पीछे उसका एक फ्रेंड होता है केविन हो आने लग जाता है वो कहता है कि मुझे भी अब इतना इंट्रेंस नहीं इनके साथ खेलने में यह दोनों फिर बात करने लग जाते है केविन कहता है कि तुम बहुत ही सॉफ्ट हो ऐसा होने लगता है तुम कभी-कभी उनने दिखाना चाहिए कि तुम सॉफ्ट नहीं हो लिटल भी इसके लिए अगरी करता है केविन फिर उसे धक्का देता है वो कहता है कि मुझे दिखाओ कि तुम सॉफ्ट नहीं हो यह दोनों फिर एक दूसरे के साथ लड़ने लग जाते है और यह जब खतम हो जाता है तब केविन उसे कहता है कि इसी तरह से तुम अब उनसे भी फाइट करना है केविन एक अच्छा फ्रेंड होता है वर्ल्ड में कैसे उसे रहना है यह उसे यहाँ सिखाता है नेक्स दिन हमें दिखता है कि वोन के पास फिर से लिटल आ चुका है वोन फिर उसे बीच पर लेकर जाता है यह दोनों जब पानी में जाते है तब उसे तेरना कैसे यह सिखाता है यह हो जाने के बाद वो बीच के सैंड पर विटते है वोन अपने बच्पन की स्टोरी सुनाता है वो कहता है कि एक दिन हम ब्लॉक पर खेल रहे थे तोड रहे थे तब एक ओर लेडी मुझे मिली थी यह रात थी तब उसने मुझे कहा था जब ब्लैक लोग रात में घुमते है मुनलाइट उन पर पड़ता है तो ब्लू चमकते है वो मुझे तब से ब्लू बुलाने लग गई थी लिटल उसे पुछता है कि क्या तुमारा नाम ब्लू है वोन कहता है कि नहीं मेरा नाम ब्लू नहीं है तुम किसी और को डिसाइड नहीं करने दे सकते कि तुम क्या बनने वाले हो तुम क्या हो तुम क्या करने वाले हो ये कभी ना कभी तुम्हें ही डिसाइड करना पड़ता है रात में वान लिटल को छोड़ने के लिए आता है उसे थोड़ी सी pocket money भी दे देता है लिटल की मदर वान की मुँपर ही दर्वाज़ा बन कर लेती है लिटल की मदर के साथ और एक आदमी आच आया हुआ होता है लिटल के साथ उसके जो friend होते है यह हमेशा उस पर pick करते रहते है उसे कभी भी chain से नेरे ने देते निक सिन में रात दिखाए गई है और one street पर होता है street पर अपना जो dealer होता है उसके साथ खड़ा हुआ होता है वो अपने dealer को कह रहा होता है कि किसी को भी यहाँ smoke करने मत देना वो जो sale करते है यह कभी भी उसका धुआ यहाँ से निकल रहा है यह किसी को पता नहीं चलना चाहिए थोड़ी देर बाद जब हो देखता है तो पर एक गाड़ी से smoke आ रहा होता है अपने dealer को डाटता है और वहाँ इस situation को handle करने के लिए चला जाता है इस गाड़ी में जब वो देखता है तो लिटल की मदर और जो आदमी पहले हमें दिखाये गया था यह वहाँ बैठे हुए है और यह दोनों smoke कर रहे है वान इन दोनों को डाटता है और फिर लिटल की मदर इस पर चीड़ जाती है उसे पताता है कि लिटल हमेशा उसके पास आचाता है वो चीड़ कर उससे कहती है क्या तुम उसे बड़ा करने वाले हो वान कहता है कि मैं नहीं तो क्या तुम करोगी यानि कि वो ड्रग्स वगरा करती है तो अच्छी मदर नहीं है ऐसा उससे कहता है लिटल की मदर कहती है तुम भी ड्रग डिलर हो तुम भी उसे बड़ा नहीं कर सकते है क्या तुम उसे बताओगे कि लड़िये उसे क्यों चिटाते है लिटल गे होता है इसलिए उसे सब बहुत ही ट्रबल देते है लिटल अभी छोटा है इसलिए उसे पता नहीं है इसे किसी पापी वो ऐसे ही आया हुआ होता है वो टेबल पर साइट पर बैठा होता है वोन से कहता है कि तुम्हें सेंटर में बैठना चाहिए इससे तुम सब लोगों को देख सकते हो लिटल बैठकर उससे कहता है कि मेरे मदर को मैं हेट करता हो वोन कहता है कि मैं भी मेरी मदर को हेट करता था पर जैसे तुम बड़े होगे तब तुम्हें पता चलेगा कि यह बहुत ही गलत था मैं अब उसे बहुत ही जादा मिस करता हूँ लिटल वान से question पुछता है वो कहता है कि सब लोग मुझे faggot बुलाते है इसका क्या मतलब होता है वान कहता है कि गे लोग को बुरा फिल कराने के लिए लिए कुछ लोग c puppy करते हैं लिटल पुछता ए कि क्या मैं गय हूं तो वह कहता है कि तुम्हें figure out करना पड़ेगा यह कोई नहीं बता सकता तैहरस डेरे से बोलती है कि तुम यह लोग बोलते है है यह सही नहीं है यह नहीं बुला सकते फिर One से बुछता है कि क्या तुम ड्रग्स सेल करते हो One बोलता है कि हाँ आप में ड्रग्स सेल करता हो Little की मदर ये पाय करती है ये ड्रग्स करती है ये सुनकर वो वहाँ से उठकर चला जाता है इस मुवे में हमें Little के अलग अलग टाइम पिरेट दिखाये जाएंगे जो फर्स टाइम पिरेट था उसका नाम इन्होंने लिटल रखा था अब जो नेक्स टाइम पिरेट आता है इसमें लिटल टीनेज में है वो स्कूल में वेगरा है और इस पिरेड का नाम उन्होंने शायराण रखा है यानि कि लिटल से शायराण तक इसकी ट्रांजिशन जो है यह हमें अब दिखाई जाएगी यह टाइम पिरेड स्टार्ट होता है और हमें दिखता है कि लिटल को जिस तरह से बच्चे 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 बच कर लेता है अब हैं डिटेंशन में है कि उनसे कहे कर जाता है कि ये बात किसी को भी पता नहीं चले चाहिए लिटल जब घर पर आता है उसकी मदर उसे कहती है कि आज रात तुम यहां नहीं रुख सकते हैं आज मेरे पास कंपणी है यानि कि उसके पास कोई आने वाला है इसल पता चलता है कि गौन अब घुजर चुका है लीटल गौन के बारे में ज़्यादा खुश नहीं बोलता क्योंकि वो उसके लिए फादर फिगर जैसा था लीटल सर नीचे रख कर अपना खाना खा रहा होता है तेरे सो उसे कहती है यसा डर डर कर तुम्हें मेरे हाउस में नहीं रहना है तुम इस घर में प्राइट से अपना सर उपर रख कर रह सकते हो लीटल सिर्फ नौर करता है वो कहती है कि मैंने जो सब का है वो तुम्हें फेज से कहना है वो जादा बोल सके इसलिए उसे ट्रेंड करती है रात होती है तो उसके लिए बेड बनाती है वो कहती है तुम्हें बेड बनाना नहीं आता था और वोन को भी बेड बनाना नहीं आता था लीटल को रात में सपने में अपना फ्रेंड डिखता है सुभा होती है, नेक्स दिन लीटल अपने घर जाता है इसके जो मदर होती है, एक घर के बाहर होती है और दर्वाजा लॉक हो चुका होता है उसे दर्वाजा खोलने के लिए बोलती है और इसके बाद उससे पैसे मागने लग जाती है यहाँ इसकी मधर हमें ट्विची दिखती है यानी कि इसको ड्रक्स की जरूरते और इसे मिलनी रहे है इसके पास पैसे भी नहीं है तो लीटव से वो पैसे मांगती है लीटल इसे दे नहीं रहा होता तो जबरदस्ती इसके pocket वेगरा चेक करने लग जाती है लिटल रेस करने के लिए अपने रूम में जा रहा होता है तो उसे कहती है कि तुम्हें आप स्कूल जाना है वो घर से उसे बाहर निकाल देती है स्कूल से लिटल जब टेरेसा के पास जा रहा होता है उसके स्कूल मेंट फिर से उसे घेर लेते है उसे पुछते कि यहां तुम कहा जा रहे हो उन्हें पता होता है कि टेरेसा के बास जाता है वान मर चुका है टेरेसा के बारे में वो गंदी-गंदी बाते बोलने लग जाते है लिटर इस पर चीट जाता है उसके classmate कहते है कि क्या तुम्हें कुछ trouble चाहिए लिटर लर जाते है और कहते है कि मुझे कोई भी trouble नहीं चाहिए उसका classmate फिर उसे छोड़ देता है आज लिटर को घर पर भी नहीं जाना होता और टेरेसा को भी मिलना नहीं होता तो directly बीच पर आ जाता है बीच पर थोड़ी देर बात केविन आता है केविन यहाँ आसपास रहता है तो उसे देखकर यहाँ सप्राइस्ट होता है केविन हमेशा उसे black बुलाता है यह उसके लिए उसने nickname रखा होता है लिटर उसे पूछ भी लेता है क्यों तुम्हें black बुलाते हो इसे महसूस करकर बहुत ही शांत लगता है जिसा सब कुछ ठेर चुका है लिटर कहता है कि इतना शांत है कि खुद की heart beat में सुन सकता हो केविन कहता है कि इतना सही है कि रो ना आ जाए लिटर बोलता है कि क्या तुम रोते हो तो कहता है कि नहीं मैं सिर्फ बोल रहा था लीटल कहता है कि मैं बहुत रोता हूँ मुझे बहुत सारी चीज़े करने का मन करता है यानि कि उसके जो classmates है या जो world है इसे उसे जगर जाना है ऐसा उसे हमेशा लगता रहता है केविन और शायरोन फिर एक दूसरे का हाथ पकरते है और वो एक दूसरे को किस कर लेते है केविन फिर लीटल को अपने घर छोड़ देता है वो उससे बोचता है क्या तुमने ऐसा कुछ कभी किया था लीटल ने ऐसा कुछ भी नहीं किया होता वो नौट करता है और वहाँ से चला जाता है लिटल जब घर पर आता है तो उसकी मदर उसे फिर से पैर से अपने पास बुलाती है इसकी जो मदर है, यह जब भी कलीन होती है या ड्रक्स पर नहीं होती तो यह बहुत ही अच्छी पैरेंट होती है रख्स के नशे में जब वो peaceful होती है, तब भी वो अच्छी parent बन जाती है, जब भी वो drugs कर रही होती है, जब उससे craving हो रही होती है, तो यह कुछ भी करने लग जाती है, यह एक responsible parent नहीं रहे थी, वो यहाँ रात में little से कहती है, कि वो उससे बहुत प्यार करती है, नेक्स दि होता है, इसमें यह किसी और के पास point करेगा, Kevin जो है, इसे जाकर उसे मारना पड़ेगा, अगर कोई blame आया, तो यह Kevin पर नहीं आएगा, यह classmate पर ही आएगा, यह classmate फिर Kevin से कहता है, हम फिर से करना चाहिए, इस बार का जो target होता है, यह little होता है, यानि कि अब Kevin को little को मारना पड़ेगा, जब school खतम होती है, तब little के सब classmate उसे घेर लेते है, Kevin को उसे मारने के लिए बोलते है, Kevin उसे एक punch करता है, कि तुम नीची ही जुक करो, Kevin उसे मार रहा है, तो little को बहुत ही बुरा लगता है, और वो नहीं मानता, वो फिर से उट जाता है, Kevin फिर उसे बहुत म पड़ेगा, तुम जिस सब से गुजर रहे हो, यह मैं समझ सकती हूँ, little केता है, तो एक कुछ भी नहीं पता, कि मैं क्या मैसूस कर रहा हूँ, little केविन पर रैट नहीं करना चाता, little किसी का भी नाम नहीं बदाता, और वहाँ से चला जाता है, निक्स दिन जब वो classroom में आ पहला जो time period था, उसे little बुलाय गया था, और इस time period को Sharon बुलाय गया था, अब little की Sharon में transition हो चुके, इसमें करे जा चुका है, और अब यह jail में जा चुका है, अब जो next time period हमें दिखाय जाता है, इसमें little अब बढ़ा हो चुका है, यह fully grown man बन चुका है, अब यह Sharon बन चुका है, तो हम इसे Sharon ही पुकारेंगे, इस time period का नाम उन्होंने black रखा है, इसका जो significance है, यह movie के last में में आपको बताऊँगा, जब हम इस बार Sharon को देखते है, यह body builder बन चुका है, यह सही तरीके से reach भी हो चुका है, इसके पास apartment, एक अच्छी गाड़ी, यह सब कुछ है, वहा में शायरान बहुत ही शाय था, ज़्यादा कुछ बोल नहीं पाता था, अब बढ़ा हो चुका है, तो उसमें बहुत ज़्यादा confidence आ चुका है, यह किसी को भी डरा सकता है, धमका सकता है, अभी वह ज़्यादा कुछ बोलता ने, पर वो सही तरीके से आप बोल लेता है, उ इस सिचुएशन जरा टेंस हो जाती है, तब शायरान हस देता है, वो कहता है, कि मैं सिर्फ तुमारा मजा कले रहा था, ऐसा कुछ भी नहीं है, तुमने इस बार बहुत ही अच्छे पैसे लाए है, उसे वो पैसे दे देता है, और वहाँ से निकाल देता है, जब रात हो ज रनी आती, तो वो औरकाट वेकर करता है, थोड़ी देर बाद उसे एक कॉल हाता है, यह जो कॉल होता है, यह केविन का होता है, जब केविन अपने आपको इंट्रडूस कराता है, तो शायरान बिलीव नहीं कर पाता, केविन कहता है, कि टेरे साथ से मैंने तुमारा नंबर केविन पूछता है, कि क्या तुम्हें याद है कि मैं कोन हूँ, वो कहता है कि हाँ, मुझे मालू मैं कोन बोल रहा है, चुका है वो शायरान को कहता है कि कभी तुम यहां आए तो मैं तुमारे लिए कुप करूँगा शायरान फिगर आउट नहीं कर पाता कि इसने इसको क्यू कूल किया है केविन उसे कहता है कि रेस्टारण में एक आदमी आया था उसने गाना चलाया था इसके बाद तुमारी क्यात मुझे आ गए इसलिए उसने कॉल उसे किया होता है यही यह कोल खतम हो जाता है और हमें शायरान अब ड्राइव कर रहा है कि हमें दिखता है वाडलांडा में आ रहा है पहलेrichten मादर से मिलने जाता है शायरान को रात में बुरे सबने आते यह उसकी मदर को पता है इस उसे पता है कि शारॉन क्या काम करता है ये फिर उसे एडवाईस करती है वो कहती है कि मैं बुरी थी मिन जो सब काम की है ये बहुत गलत किये है पर तुम्हें भी ये और प्र करना पड़ेगा ऐसा कुछ भी नहीं है तुम हमनी life सही से कर सकते हो तुम्हारे पास चांस है कि तुम सही रास्ते पर चल सकते हो शारौन फिर वहाँ से जाने लग जाता है उसे बेटने के लिए बोलती है वो कहती है कि तुम्हें पता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ तुम्हारा सब कोच अच्छा हो यही मैं चाहती हूँ यह उसे स्वारी बोलती है और यह दोनों रोने लग जाते है शायरौन फिर केविन जहां काम करता है वहां आता है केविन उसे पहले पहचाने नहीं पाता उसे बुच्छता है कि तुम कैसे आ गए शायरौन केता है तुमने मुझे कहा था कि तुम मेरे लिए कुप करोगे इसलिए मैं आया हूँ केविन केता है कि तुम्हें देखकर लगता नहीं कि तुम्हें खाने बीने के कुछ कमी है और हो कहता है कि मैंने बोला था इसलिए अब उसके लिए वो cook करने लग जाता है केविन उसके लिए dishes वेगरा लेकर आता है वो इसके पास wine भी होती है ये भी वो पूर करता है शारान बोल रहा होता है कि मैं पिता नहीं क्योंगी वो इसे taste नहीं कर पाता इसके बाद Sharon बिना taste के ही इसे पी लेता है केविन ने Sharon के लिए जो dinner बनाया होता है इस Sharon को बहुत या अच्छा लगता है ये Kevin notice करता है Kevin अब restaurant चला रहा होता है तो उसे कुछ काम होता है तो यहाँ काम करने लग जाता है अपना काम खतम होने के पात वो फिर से Kevin के पास आता है Kevin अपना wallet निकालता है उसका जोस्तन होता है ये Sharon को दिखाता है उसे कहता है इस school में मेरी girlfriend होग करती थी Sharon को पता होता है कि ये कौन थी वो कहता है कि उसके साथ ही मैंने शादी कर ली थी ये बहुत ही young थे तब ही इसे बच्चा हो चुका था अब उसके और उसके wife का divorce हो चुका है ये भी Sharon को पता चलता है ये Sharon से पूछता है इस इंसिडेंट के बाद इसने क्या किया है Sharon उसे कहता है कि जेल में मेजूवियों में चला गया था वहाई gangster से उसकी मुलागात हुई थे उसके लिए इसने काम करना शुरू कर दिया और जिस तरह से टाइम गुजरता गया इसे अच्छे से काम करता गया और एक बड़ा dealer अब ये बन चुका है Kevin सप्राइस चुता है कि ये काम वो कर रहा है Sharon कहता है कि जो है वो है Kevin ये मानने के लिए ready नहीं होता वो कहता है कि तुम ऐसे नहीं हो तुम ये नहीं कर सकते Sharon Kevin से पोचता है क्यों तुमने मुझे यहाँ बुलाया है Kevin उसे बोलता है कि मैंने तुमें बताया था कि एक आदमी आया था उसने गाना चलाया था जिससे मुझे तुम्हारी याद आगे शारण को इस पर बिलिव नहीं हो पाता केविन फिर उटता है और एक गाना चलाता है इस गाने में दो लवर एक दूसरे जुदा हो गए थे जब फिर से मिले है तो भी इसको बहुत ही अच्छा लग रहा है ये इस गाने के बोल होते है जब केविन की शिफ्ट खत्म हो जाती है तो शारण और वो गाड़ी में केविन की घर पर आ जाते है शारण ने बहुत पी ली होती है तो इसलिए उसे जारण डीजी मैसूस होने लगता है केविन उसके लिए कौफी बना रहा होता है केविन उसे कहता है कि मैं तुम्हें समझ नहीं पा रहा तुम बहुत ही अलग अब लग रहे हो शारण उसे कहता है कि हमेशा से मैं ऐसा ही था केविन इस पर हसता है और कहता है मुझे पता है ये तुम कैसे थे केविन कहता है कि last time जब मैं तुम सी मिला था पर शारौन उसका sentence इंटरॉप कर देता है वो कहता है कि last time जाने के बाद मैं आप फिर से रोज अब हुआ हूँ मैं जैसा था, वो गलत था मैंने आप काम किया है और मैंने अपने लिए कुछ बना लिया है मेरा जो पास था इससे मैं आप उपर उठ चकाऊ केविन कहता है कि ये भी सही है शारौन केविन के बारे में पूछता है केविन कहता है कि लोग हमेशा जो भी करने के लिए बोलते रहे, वो मैं करता रहा, कभी मुझे जो follow करना था, जो मुझे अच्छा लगता था, जो मुझे करना था, ये कभी मैं करनी पाया, शारण उसे पुछता है कि अब क्या, केविन कहता है, आप तो मैं मेरे सन के लिए जीता हूँ, अपने सन से वो बह पास दाता है और एक दुसरे को सहारा दे रहे हैं यह हमें दिखता है इस सीन के बाद हमें छोटा शायरा और दिखाए गया है इस scene का अब हम meaning देखेंगे जैसे हम छोटे होते हैं तो हमारा जो भी struggle होता है ये control के लिए होता है जैसे हम बड़े होते जाते हैं तो अपने आप पर हमारा control आता रहता है अब जो situation है इसको भी हम control कर सकते हैं इसके लिए जो भी सब चीज़े हमें करने होती है यानि कि education job या कुछ न कुछ पैसे कावाना ये सामप करते हैं जो मारी life का जो control होता है यह हम पाते रहते हैं जब आप किसी relationship में आतो तो एक control पाने के लिए आपने आपको जैसे बनाया है जिस तरह से खुट के पास हम एक shield wall बना कर रखते हैं वो सब हम तोड़ देते हैं हम जैसे हैं इसा इस आदमी को हमें दिखाना पड़ता है जैसे हम छोटे थे जिस तरह से हम world को देखते थे जैसा हम महसूस करते थे relationship में हम फिर से वैसे महसूस करने लग जाते है शारान जब केविन के पास होता है तो वैसे ही महसूस करता है इसलिए हमें जब शारान चोटा था उसका एक scene दिखा गया है यह जो time period था इसका नाम black था केविन उसे black बुलाता था शारान अब केविन का black बन चुका है शारान बच्वन में weak था उसे लोगों से कैसे डट कर सामना करना है यह कभी भी नहीं आता था अब जो बेब बड़ा हो चुका है तो अपने आपको इसने खड़ा कर लिया है अब यह world का सामना कर पाता है पर फिर भी अकेला ही होता है अब जब वो केविन से मिल चुका है अब वो अकेला नहीं है जैसा शारान है केविन उसे वैसे ही जानता है एक दूसरे का साहरा बन चुके है इस last frame के साथ यह movie एंड होती है growing up पर यह बहुत beautiful movie थी अब आपको एफ वीडियो अच्छा लगाओगा तो फिलिस इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो इसलिए इस चैनल को subscribe करना भी consider कीजिए bell notification icon भी दबा दीजिए यानि कि आपको सब वीडियो मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक अच्छी movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप आपने आपका खैल रखिये